आते ही वो जेल मंत्री भी हो गया, आते ही वो बड़ा अधिकारी भी हो गया, आते
कुल मिला के आप Singham की गलती मानते हो,
Singham नहीं, पहले आशीष बोलना शुरू करी।
बोल रहे हैं कि आप एसपी को सपोर्ट करते हो, Singham को नहीं।
पानीपत एसपी को सल्यूट करती हूँ, यूनिफॉर्म का ड्यूटी चोर हो आप, मंत्री लग रहा है, सरेंडर करूंगा 12 बजे, क्यों तोहफ लग रहा है।
सारे भाई ने राम राम, मेरा नाम है राहुल अत्री। इस समय आप देखने लग रहे हो mister Rahul Attri YouTube and Facebook channel. तो साध्वी जी हमारे साथ में हैं। सबसे पहला तो खुशी की बात यही है कि आज इनका जन्मदिन है और इन्होंने बुलाया, इनके बुलावे पे हम आए, बड़ा अच्छा लगा मैं भी।
धन्यवाद राहुल।
तो सबसे पहले तो जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं जी।
हाँ जी धन्यवाद, लेकिन ये बात गलत कह रहे हैं, बुलाने वाला तो
हम्म। समझ गए। अच्छा, एक खास मुद्दे पे बात करने आए हैं साध्वी जी से। आप लोगों को पता ही होगा कि, अ, Singham का मामला आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है हरियाणा के अंदर। पानीपत का जो Singham है, कुछ एक अधिकारियों के ऊपर उन्होंने एलिगेशन लगाए थे जिसके कारण वो, अ, जेल में भी गए थे और कल ही उनकी जमानत हुई है। तो सुनने में ये आया था कि साध्वी जी, अ, उनको भी बोल रही थी कि आप वो ठीक नहीं है, ऐसा कुछ आप बोल रहे थे, हमने आपकी वीडियो देखी थी। तो उसी के बारे में बातचीत करेंगे। क्या लगता है आपको इस पूरे मैटर के ऊपर, आप क्या कहना चाहोगे?
हरियाणा में पहली बात तो Singham की उपाधि मुझे नहीं पता है कहाँ मिलती है और किसने दी।
हम्म,
आशीष कांस्टेबल और वीडियो वगैरह बनाता रहता है, थोड़ा सा मैं उस वजह से जानती हूँ। इन दिनों कुछ विवाद हुआ था, वो जेल में गया था, इतना सा मुझे मालूम है।
हम्म, हम्म।
बाकी Singham की कोई उपाधि अगर मिलती हो ऐसे तो हरियाणा के अंदर, सुनिएगा, हरियाणा के अंदर बड़े बड़े क्रिमिनलों को पुलिस ने एनकाउंटर किया, पुलिस ने मारा भी है।
अच्छा, नहीं, ए, हाँ हाँ बोलो।
हमारे दीपेंद्र राणा Karnal से 5 लाख के इनामी कृष्ण बदमाश को पकड़ के ले आए।
हम्म, हम्म,
हमारे Mohanlal CIA 2 इंचार्ज, ऐसे ऐसे क्राइम को उन्होंने ओपन किया, जस जैसे मामले को। तीसरा, हमारे पानीपत के जो एसपी हैं उन्होंने पानीपत छुड़वा दिया कई बदमाशों का।
हम्म, हम्म,
और पानीपत में जो बड़े क्रिमिनल बैठे थे मसीहा, उनकी प्रॉपर्टी पे जाके बुलडोजर चला दिया, कब्जे छुड़वा लिए, जो दिन में कई मर्डर करने की क्षमता रखते थे।
हम्म।
तो ऐसी पुलिस के ऊपर Singham एलिगेशन लगाए, Singham सवाल खड़ा करे, ये Singham की उपाधि कहाँ मिलती है? दूसरी बात मैं बोलना चाहती हूँ, सुनूंगी कि ये आशीष नाम का जो व्यक्ति है ना, आप जोगिंदर जी को बोल रहे हैं, पुलिस पे एलिगेशन लगा रहे हैं, केवल शोशेबाजी के लिए, केवल एक व्यू पाने के लिए, केवल मीडिया में वाहवाह लूटने के लिए।
पिछली, पिछली सुनो मेरी बात, हाँ हाँ, हम्म, हम्म। आपके पिछले interview के नीचे मैंने कमेंट देखे थे, लोग बोल रहे हैं कि आप एसपी को सपोर्ट करते हो, Singham को नहीं।
एसपी कोई नहीं, मैं तो हरियाणा पुलिस को भी सल्यूट करती हूँ, मैं तो हरियाणा प्रशासन को और साथ में सरकार को भी, अ, परहेज करती हूँ।
हम्म, हम्म।
मेरी तो आज तक एसपी साहब से मात्र एक कोई मुलाकात बता दे। मैं तो हरियाणा के तमाम उन ऑफिसरों का नाम लिया मैंने, चाहे दीपेंद्र राणा हो, चाहे इंस्पेक्टर मोहनलाल हो, चाहे हमारे Karnal के इतने ईमानदार एसपी गंगाराम पुनिया जी हों, मैं तो सबकी बात कर रही हूँ।
हम्म।
मैं तो panipat SP को सल्यूट करती हूँ कि कमाल कर दिया उन्होंने। और एक कहाँ से आए आशीष और भला सारी पुलिस भ्रष्ट, जेल भ्रष्ट, सब कुछ भ्रष्ट, कमाल है जी। फिर आप ऐसा करो, इस यूनिफॉर्म का ड्यूटी चोर हो आप, तनख्वाह लेते हो और तनख्वाह लेके मिसयूज कर रहे हो उस नौकरी का।
अच्छा, Singham कल जमानत पे बाहर आए थे, जेल के बाहर उनका interview लेकर आपने वीडियो देखी भी होंगी, तो उनके जो तेवर हैं अभी भी वही हैं कि वह मर जाएंगे तेवर नहीं बदलेंगे हमारे।
हम्म। हम्म, हम्म। कौन कौन से तेवर की बात कर रहे हैं? इतना धुरंधर था तो जाके सरेंडर करूंगा, क्यों मंत्री लग रहा है? सरेंडर करूंगा 12 बजे, क्यों तोहफ लग रहा है? प्रशासन अपना काम करता है, बड़े बड़ों को जाना पड़ता है। आपने ड्रेस उतार दी, वीडियो, आप डरपोक हो। अगर आप
नहीं, उनकी वर्दी तो उतरवाई गई थी ना, ट्रैफिक पुलिस वाली वो कह रही थी पुलिस ने वापस ले ली इनको।
वर्दी तो उतरवा ली थी, टी शर्ट शर्ट कुछ तो होगी घर में कि नंगे आप वीडियो बनाने लग गए, इतनी हाहाकार मच गई।
उन्होंने लाइव वीडियो करी हुई थी, ये बोल रहे थे कि मेरे को, अ, नहाने भी नहीं दिए गए, नहाने से पहले मेरे को घर से उठा लिया गया।
तो आपको फिर इतनी सेंस नहीं कि आप लाइव वीडियो कर रहे हो, कपड़े भी नहीं पहनते।
मतलब कुल मिला के आप Singham की गलती मानते हो?
Singham नहीं, पहले आशीष बोलना शुरू करिए, Singham कोई उपाधि नहीं।
Singham को उपाधि जो है हमने नहीं दी है उनको, उन्होंने अपना पेज ही Singham के नाम से बनाया हुआ है, Singham आ-, अ, आशीष Singham रिटर्न्स।
ये हरियाणा प्रशासन को देखना चाहिए था कि यूनिफॉर्म का गलत उपयोग हो रहा है, पहले से ये पेज वेज वायरल नहीं होने देने चाहिए थे ऐसे लोगों के।
अच्छा, कुछ एक उन्होंने वीडियो अपने पेज पे डाल रखी है, सोशल मीडिया अकाउंट उन्होंने बना रखा है अपना, तो वहाँ पे डाल के वो कह रहे हैं कि, अ, इन्होंने पैसे खाए हैं, कुछ अधिकारियों का उसने नाम लिया था, मैं स्पेशल नाम ले दूंगा जिनका उन्होंने नाम लिया था अपनी वीडियो में, अ, अ, मुकेश त्यागी कोई, अ, है एएसआई, उनका नाम लिया था कि इसने रिश्वत के पैसे खाए हैं, अ, आम जनता से।
हम्म। तो फिर वो ग-, वहाँ के एसपी को सबको हटा के अपना Singham को एसपी लगा दो, आशीष को, बाकी प्रशासन का काम भी वही कर लेंगे, मीडिया का काम भी वही कर लेंगे, विजिलेंस का काम भी कर लेंगे।
हम्म। हम्म।
और हरियाणा गवर्नमेंट इतने सारे मुलाजमों को जो तनख्वाह दे रही है, जब आशीष के पास ऐसा कंट्रोल है, ऐसा सिस्टम है, वो करप्शन बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं, तो फिर ऐसा व्यक्ति, इतनी बड़ी प्रतिभा छुपी पड़ी है मांडी गांव में, अभी तक मैं तो कहूँ panipat के लोग हैं कहाँ, हरियाणा के मुख्यमंत्री कहाँ हैं, इसको अभी तक अवार्ड वगैरह क्यों नहीं दिया? ये तो ग्रेड 1 ग्रेड ऑफिसर होना चाहिए था, एक कांस्टेबल पे क्यों रुका हुआ है एक पुलिस वाला?
अच्छा, 100 में से निन्यानवे कमेंट आते हैं ना, वो आशीष उर्फ Singham के पक्ष में आते हैं।
हम्म।
कुछ एक वो किसान नेता हैं, कुछ एक मीडिया वाले हैं, कुछ एक यूट्यूबर हैं, कुछ एक हारे हुए चुनाव के लोग हैं, पांच सात आंदोलनकारी हैं, चाहे वो रोहतक से हैं।
हम्म।
वो एक ग्रुप है हरियाणा के अंदर कि हो कुछ भी बीजेपी को गाली देने वाला जो ग्रुप है ना, वही कमेंट्स करो और कितने पब्लिक नहीं वो।
अच्छा, क्या आप कहना चाहते हो कि, अ, इस मुद्दे पे पूरा पूरा विपक्ष अपने जो अपने नंबर बना रहा है?
एक ही विपक्ष है क्या मुट्ठी भर? कभी वो ब्राह्मणों को दलाल कहने लगते हैं, वही विपक्ष है क्या? वही विपक्ष है क्या जिन्होंने पहले जाट जाट कह के हरियाणा तोड़ा, आज वही विपक्ष है क्या? जो लोग किसान आंदोलन में टिकैत के जयकारे लगा दें, फिर वो चढ़ूनी के ग्रुप में आ जाएं, फिर वो यशपाल मलिक के हो जाएं, इन लोगों ने हरियाणा के अंदर कोरोना टाइम में आप देखा होगा, एक हमारे कई तो पत्रकार बंधु थे और कई हमारे डॉक्टर थे जिनका काम था, जिन्होंने, जिनको वाकई और कोई काम नहीं है, उनको रहता है कि कोई एक नया सा प्रोग्राम छेड़, कोई अच्छा काम कर लो ना, युवाओं को रोजगार मिल जाए, कोई ऐसा काम कर लो ना कि विपक्ष की बात करने की बजाय मुद्दा हल हो जाए, कोई ऐसा, ऐसा वर्क करो आप जो लोग असभ्यता को छोड़कर सभ्याचार सीखें।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप हरियाणा में सबने कोई यू आ लिया तेरा फूफा, क्यों भाई तो हरियाणा का फूफा होगा, हरियाणा सरकार का फूफा होगा, हम तो कोनी ब्याह में तेरा बुआ के है तू।
अच्छा, एक बात और है, अ, कुछ एक पत्रकारों और यूट्यूबरों पर भी, अ, केस लगाए गए हैं रोड जाम करने के सिंघम वाले मामले में। जिस दिन स-
कभी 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 क्या है, प्रशासन शासन, अ, इस तरह की सिचुएशन, अ, को कंट्रोल करने के लिए छोटी मोटी धाराओं में मुकदमे हो भी जाते हैं, उसकी जांच का विषय होता है, उसको कैंसिल हो जाते हैं।
हम्म।
बहुत बड़ा हंगामा करने की आवश्यकता है ही नहीं।
मतलब क्या कहना चाहोगे, पत्रकारों पर जो एलिगेशन लगे हैं वो गलत है?
नहीं, उस दौरान भीड़ को कंट्रोल करने के लिए सब चीज़ें हो जाती हैं, बट इशू नहीं है।
इशू नहीं है। तो साध्वी जी के विचार आपने सुने और एक इस पूरे के पूरे मैटर पर क्या विचार हैं, आपका क्या कहना है, आपको क्या लगता है साध्वी जी किसके पक्ष में बोल रही हैं, किसके पक्ष में नहीं बोल रही हैं?
मैं इंसानियत के पक्ष में बोल रही हूँ, मीडिया और आप लोग सब जानते हो।
तो हम्म।
बाकी इन मुद्दों को इस तरह मत भटकाओ कि आम युवा भटक जाए। जो होने वाले काम है ना हरियाणा में वो करवा लो।
अच्छा, जो जनता देख रही है उनको क्या बोलना चाहोगे आप?
जनता का बहुत बहुत धन्यवाद। सोच विवेक खोलो, और भी प्रशासन के लोग हैं, शासन प्रशासन ना हो तो हाहाकार मच जाए।
हम्म।
अकेला व्यक्ति नहीं है, किसी को इतना पॉपुलर मत करो। आते ही वो जेल मंत्री भी हो गया, आते ही वो बड़ा अधिकारी भी हो गया, आते ही उसने एक दिन में जो आंदोलन कर कर के मर गए उनसे तो जेल का सुधार हुआ नहीं, वो एक रात में रोटी ठीक कराया। कितने स्टंट मारते हो आपने, मजा आने लग गया क्या?
तो भाई पूरे पूरे विचार आप नीचे कमेंट में कर दियो और वीडियो ने शेयर कर दियो ताकि साध्वी जी के विचार और आदमी भी सुन लें। तो धन्यवाद, राम राम, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।